Welcome my soul family देखते हैं आपके पार्टनर का immediate next action क्या होगा आपके लिए मैं यहाँ पे देख पारी हूँ बहुत सारे लोगों के पार्टनर heavy energy face कर रहे हैं कुछ लोगों के पार्टनर किसी वज़े से इतने परेशान है किसी guilt या grief में है जिसकी वज़े से इनकी नीन पूरी तरीके से गायब हो चुकी है आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा miss करते हुए यहाँ पे दिख रहे हैं लेकिन कुछ लोगों के पार्टनर stand तो लेना चाहते हैं लेकिन obstacles की वज़े से अभी भी थोड़ा डर रहे है मैं यहाँ पे nine of swords के card को clarify करूँगी देखते हैं क्यों इतना परिशान है nine of swords के लिए two of pentacles का card आया है बहुत सारे लोगों के पार्टनर किसी दो situation की वज़े से जगल करते हुए यहाँ पे दिख रहे है यह financial juggling या emotional juggling या एक साथ दोनों juggling की वज़े से यह परिशान हो रहे है आप दोनों के रिष्टे में यहाँ पे third party issue दिख रहा है इसी karmic person या karmic situation की वज़े से यह बुरी हालत में है देखते हैं nine of wands का card क्यों आया है nine of wands के लिए nine of cups का card आया है मतलब आपके partner अपने डर को overcome करेंगे obstacles को पार करेंगे और अपनी wish के लिए strong stand लेंगे यह थोड़ा अभी भी time ले सकते लेकिन बहुत जल्दी यह action mode में आने वाले है nine of cups का card wish fulfillment का card है मतलब आपके रिष्टे को जरूर success मिलेगी देखते हैं magician का card क्यों आया है magician के लिए chariot का card आया है जैसा मैंने बोला आपके partner आने वाले दिनों में आपको बहुत ज़्यादा miss करेंगे जो भी लोग suppression में है उनके partner उनके पास वापस लोटते हुए दिख रहे है आने वाले दिनों में बहुत सारे लोगों का no contact situation खतम होगा मैं nine of swords के लिए और एक card लेना चाहती हूँ nine of swords के लिए यहाँ पे five of wands का भी card आया है मतलब कुछ लोगों के partner सच में बहुत बुरी हालत में है जो भी third party है या जो भी karmic person है जिसकी वज़े से आप दोनों में problems create हुई है वहाँ से इनको बार-बार trigger मिल रहा है और उसकी वज़े से यहाँ पे argument की energy भी निकल के आई है यह argument और trigger की वज़े से इनका mood भी खराब हो सकता है यह आपके साथ भी rudely behave कर सकते है तो conflict avoid करे उनको उनकी space दे chariot के लिए भी मैं और एक card लूँगी chariot के लिए nine of pentacles का card आया है यह abundance की energy आपके partner की financial juggling या career issues यहाँ पे sort out होते हुए दिख रहे है professional life में उनको कोई success यहाँ पे मिलते हुए दिख रही है जिसकी वज़े से आपका reunion आसान हो जाएगा किसी financial issues की वज़े से आप दोनों में suppression हुआ है तो आपके partner कुछ good news आपको दे सकते है आपके partner आपको बहुत जादा appreciate भी करेंगे यहाँ पे दो-दो cards wish fulfillment के है मतलब जो भी आप दोनों के रिष्टे में problems है वो sort out होके आपका reunion होगा आज का reading में यही end करती हूँ वीडियो अच्छी लगी तो like कीजिए, share कीजिए और मेरे चानल को subscribe कीजिए keep dreaming and stay hopeful for tomorrow कल मिलते हैं और एक नए reading के साथ तब तक के लिए अलविदा